हेलो दोस्तों, आप सबी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल गुपता जी इस्टेनों में यह डिक्टेशन असी सब्द प्रति मिनट से है इस्टार्ट उपाध्यच महोदे मैं इस बिल का समर्थन करता हूँ मुझे खुसी है कि क्रिसी मंत्री एक करांतिकारे बिल लाए है लेकिन दुख है कि जैसा बिल लाया जाना चाहिए था वह अभी तक नहीं आया है मुझे खुसी है कि मंत्री महोदे ने बड़ी हिम्मत से यह बिल पेस किया है परंत कुछ सदस्यों ने इसका विरोध किया है उन्होंने इस बात की और ध्यान नहीं दिया कि जब तक वनों को हम बचा कर नहीं रखेंगे और जमीन पर कबजा करने की लोगों की जो भूक है उसको नहीं रोकेंगे तब तक हम वनों को नहीं बढ़ा सकेंगे देश की जो दूसरी सबसे बड़ी समस्या है वा है बेरोजगारी उसे यही एक विभाग है जो सबसे ज़्यादा दूर करता है आदिवासी लोगों को गरीब और पिछडे लोगों को वनों से ही रोजगार मिलता है काफी ऐसे लोग हैं जो छे महिने से वनों से ही फलफूल द्वारा भोजन करते हैं मैं इस विशय में मंत्री महोदय का ध्यान आकरसित करना चाहूंगा मेरा छेत्र अंडमान निकोबार है जो बहुत भरा भरा है वहां काफी जंगल है लेकिन उनको काटा जा रहा है अगर इसको सही ढंग से रोकेंगे नहीं तो एक दिन ऐसा आएगा जब वर्षा भी वहां नहीं होगी मैंने प्रधान मंत्री जी को इस विशय में जुलाई मास में एक पत्र लिखा था उसमें मैंने कहा था कि हमारे यहां जंगलों की कुछ व्यवस्था की जाए इसके बाद एक शमिती बनी जिसको वहां जाकर सारी चीजों को देखना था उसकी सिफारिस के अनुशार वहां काम होना था इस समिती को बने हुए छे साथ महीने हो गए हैं लेकिन यह समिती आज तक वहां नहीं जा सकी है जगड़ा क्या है जगड़ा यह है कि कनिष्ट अधिकारी को इस समिती का अध्यच बना दिया गया है जो वरिष्ट अधिकारी हैं वे कहते हैं कि हम इसके नीचे कैसे काम करेंगे उनके साथ कैसे जाएंगे इस वास्ते यह जो चीज है इसकी तरफ आपका ध्यान जल्दी से जल्दी जाना चाहिए और आपको इसको देखना चाहिए हमारी जो अर्थ नीती है वह वनों पर आधारित है जो गरीब लोग हैं उनका गुजारा इन वनों से ही चलता है जो इमारतें हैं वे लकडी की ही बनती है इटें वहां नहीं बनती है सीमेंट का वहां कोई कार खाना नहीं है इधर से ही वहां सीमेंट जाता है उससे सरकारी काम भी पूरा नहीं हो पाता है तो वह लोगों को कैसे मिल सकता है आज सारे देश में एक चर्चा चल रही है कि अंडमान में बहुत टिम्बर है असम से टिम्बर नहीं आता है चुकि वहीं से आ सकता है इस वास्ते वहाँ पर भी इसका भाव बहुत उचा हो गया है और वह असम से टिम्बर ना आने की वजह से हुआ है लकडी के दाम आज इतने अधिक बढ़ चुके हैं कि बेचारे गरीब लोगों को तो अपने घर बनाने में भी बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है महोदे आधनिक युग की एक बड़ी दिन या है कि हम किसी भी चीज की बहुत प्रतियां बना सकते हैं प्राजीन काल में यदि कोई पुस्तक लिखता था तो गरंत की हस्त लिखित प्रति एक ही होती थी उसकी यदि प्रतियां बनानी हुई तो दूसरे आदमी को पूरा गरंत लिखना पड़ता था जो बहुत ही व्यासाद्य और स्रमसाद्य काम होता था आज किसी गरंत या वस्तू की प्रतियां केवल मुद्रणालें में ही नहीं बलकि अन्य प्रकार से भी बन सकती हैं एक का अनेक बना देना आज एक खेल सा हो गया है यदि किसी अच्छे नाटककार ने मंच पर अच्छा खेल दिखलाया तो उसकी बड़ी ख्याती हुआ करती थी पर वहनाटककार एक ही इस्थान पर अपना खेल दिखला सकता था और यह भी नहीं कहा जा सकता कि एक ही खेल को यदि वह फिर से दिखलाना चाहे तो उसे उतनी ही कुसलता से दिखला सकेगा जितनी कुसलता से उसने पहली बार दिखलाया था आज केवल यही नहीं कि नाटककार के चित्र की प्रतियां बहुत बन सकती हैं बलकि उसके चलचित्र की प्रतियां बनती हैं और साथ साथ उसकी वाड़ी भी सुनने में आ सकती है और वह केवल एक इस्थान पर ही नहीं बलकि संसार के एक कोने से दूसरे कोने तक जहां चाहें सभी इस्थानों पर और जितनी बार चाहें सुन सकते हैं और देख सकते हैं इसी का नाम शादारटा फिल्म हो गया है फिल्म में बड़ी सकती है यदि अच्छे पात्र अच्छे कथानक और अच्छा आदर्स दिखलाया जाए तो उसका प्रभाव बहुत ही अच्छा पढ़ता है जैसे किसी भी अच्छे नाटक का पर वहां भी यदि कथानक दूसित हो पात्र चरित्रवान ना हो और गतिविदी उनकी ऐसी हो जो समाज अथवा व्यक्ति को उपर उठाने के बदले नीचे ले जाने वाली हो तो उसका प्रभाव उतना ही बुरा पढ़ता है नाटक तो एक आदमी एक इस्थान पर करके उसका भला या बुरा प्रभाव वहां बैठे हुए लोगों पर ही डाल सकता है दूर दूर के लोगों तक उसका प्रभाव नहीं पहुच सकता पर फिल्मों में भला या बुरा करने की शक्ति कई गुना अधिक हो जाती है किसी फिल्म की जितनी प्रतियां बना ली जाती है उतना ही उसका प्रभाव भी असीमित हो सकता है इसलिए यह आवस्यक हो गया है कि जिस चीज में इतनी सक्ति हो उसका उप्योग इस प्रकार से किया जाए कि उससे अच्छे से अच्छा फल मिले और उसमें किसी प्रकार की बुराई ना आने पाए समाप्त धन्यवाद